Hello everyone, welcome you all, स्वागत है आप सभी लोगों का। और आप में से काफ़ी सारे लोग मुझसे बोल रहे थे कि जो GSSSB का मैकेनिक का जो पेपर हुआ था अभी फोर्टीन ऑफ फेब को टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी वन को, उसका मैं सोल्यूशन करवा दूं, आपको आंसर की नहीं मिल रही है तो यहाँ पे मैं इसका सोल्यूशन करवा दूंगा। डिटेल में हम डिस्कस करेंगे सारे क्वेश्चन के, सारे क्वेश्चन के मैं आपको एक्सप्लेनेशन भी बताऊंगा। और ये एक्सप्लेनेशन इसलिए भी इंपॉर्टेंट होंगे ताकि दूसरे फॉर्मेट में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसी फंडामेंटल पे, उसमें भी आपका हेल्प करेंगे। और यहाँ पे जो सोल्यूशन मैं करने वाला हूँ वो पीडीएफ पे ही करूँगा, आपका जो पेपर पीडीएफ उसी पे करूँगा, तो डिजिटल पेन वहाँ पे चलती नहीं है, तो जो भी एक्सप्लेनेशन होगा आपको सुनना है, वैसे समझ में आ जाएगा आपको, कुछ ऐसा नहीं है जो कि लिख के बताना पड़े, तो आप सुनते रहिएगा, सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हो तो ये मेरा Telegram चैनल है, यहाँ पे आपको वीडियो की पीडीएफ मिल जाती है, ज्वाइन कर लीजिए। आपका ग्रुप है जहाँ पर आप अपने क्वेश्चन डिस्कस कर सकते हैं। ये Instagram, Facebook, Twitter, इन सारे प्लेटफॉर्म पर आप मुझसे जुड़ सकते हैं। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं।
Educating today for better tomorrow.
तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि पीडीएफ पे डिजिटल पेन वर्क नहीं कर पाती है, इसलिए मैं यहाँ पे नोट डाउन नहीं कर पाऊंगा। तो जो भी एक्सप्लेनेशन मैं दूंगा उस एक्सप्लेनेशन को आपको ध्यान से सुनना है। फर्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, which parameter remain constant during the Joule Thomson expansion. क्या फॉर्मूला होता है? फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, that is rate of change of temperature with respect to rate of change of pressure at constant enthalpy. तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा आपका सी। फॉर्मूला है ये जूल थॉम्सन का, उम्मीद करता हूं आपको याद होगा। सुपर चार्जिंग क्या होता है? सुपर चार्जिंग मतलब supply of air at high density. High density का मतलब उस जगह पे इसकी रिक्वायरमेंट होती है जहां पे एयर डेंसिटी कम हो, या फिर आप ये चाहते हो कि ज़्यादा अमाउंट में ऑक्सीजन सप्लाई करो जिससे कंबशन प्रॉपरली हो, तो उस केस में आप सुपर चार्जर लगाते हो। That's mean कि जो चार्ज है, इन केस ऑफ एयर बात करें हम, तो जो चार्ज है उसको हम कंप्रेस करके फीड करते हैं सिलेंडर में, तो rising pressure of charge feed to the cylinder. यहाँ पे जो ऑप्शन दिया हुआ है उस हिसाब से ये अप्रोप्रिएट ऑप्शन सी है। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, the ideal fluid. Ideal fluid वो फ्लूइड होता है जिसमें कोई भी इंटरनल रेजिस्टेंस नहीं होता है। That's mean कि जो उसमें लेयर्स होती हैं उनके बीच में कोई भी रेजिस्टेंस ऑफर्ड नहीं होता है, तो उसे हम कहते हैं आइडियल फ्लूइड। दुनिया में कोई आइडियल फ्लूइड है नहीं, क्योंकि फ्रिक्शन को ख़त्म नहीं कर सकते। जब फ्रिक्शन नहीं खत्म हो सकता तो जो विस्कस प्रॉपर्टी होती है फ्लूइड की वो नहीं खत्म हो सकती, और जब वो नहीं खत्म, अगर सपोज कर लीजिए कोई फ्लूइड आइडियल है तब तो आपको पंप की जरूरत नहीं पड़ेगी पड़ेगी। एक बार आपने फ्लूइड को प्रेस कर दिया और वो फ्लो करता रहेगा, क्योंकि इंटरनल रेजिस्टेंस कुछ है ही नहीं, तो स्लाइडिंग के लिए कोई फोर्स चाहिए ही नहीं, तो वो एक दूसरे के ऊपर स्लाइड करते रहेंगे इजीली। यहाँ पे जैसे कि ऑप्शन है आपका ए करेक्ट है। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, है in convergent nozzle the mass flow rate is not a function of. Mass flow rate किसका फंक्शन नहीं होगा? तो सिंपली आपको मास फ्लो रेट का फॉर्मूला लिखना है, रो you we होता है, उसको थोड़ा सा आप कन्वर्ट कर लोगे तो आपको पता चलेगा कि P by R T in bracket M under root गामा आर टी आता है, मल्टीप्लाई ए मतलब एरिया पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, प्रेशर पे डिपेंड करता है, इन सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है। मतलब जो स्टीम है आपकी उसके एग्जिट कंडीशन पे वो डिपेंड नहीं करेगा अकॉर्डिंग टू द ऑप्शंस जो यहाँ पे हैं। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, work study essential comprises. Work study में भाई आप करते क्या हो? वर्क स्टडी में आप मोशन की एनालिसिस करते हो विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, मतलब हम मोशन की एनालिसिस भी करते हैं, टाइम की एनालिसिस भी करते हैं, तो time study and motion study करते हैं। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है, method of governing use in the diesel engine. कौन क्या चीज़ गवर्न करते हो? जैसे अगर पेट्रोल इंजन की हम बात करें तो वहाँ पे हम क्वालिटी गवर्निंग बेसिकली करते हैं। क्वालिटी गवर्निंग क्यों भाई? क्योंकि वहाँ पे एयर और पेट्रोल का मिक्सचर सप्लाई किया जाता है, तो हमें देखना होता है कि क्या क्वांटिटी हम एयर का रखें, क्या क्वांटिटी हम उसका रखें फ्यूल का, ताकि हमारी एक जो क्वालिटी है, रिक्वायर्ड क्वालिटी है, वो हमारे इंजन को मिले। उसी तरीके से अगर डीजल की हम बात करें तो डीजल में आप क्या मॉनिटर करते हो? फ्यूल को मॉनिटर करते हो। एयर तो फ्री का है, जाने दो, क्या फर्क पड़ता है। तो यहाँ पे हम क्वांटिटी, कितना क्वांटिटी ऑफ फ्यूल आपको सप्लाई करना है, मतलब डीजल सप्लाई करना है, that's mean कि यहाँ पे हम क्या करते हैं, क्वालिटी क्वांटिटी मॉनिटरिंग करते हैं, क्वांटिटी गवर्निंग करते हैं। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ये आपके एमबीआई के एग्जाम में भी पूछा था, यहाँ पे भी रिपीट किया हुआ है। आप सभी को पता है जो कैम होता है बेसिकली जो वॉल्व होते हैं उसको ओपन और क्लोज करने का काम करता है। तो जो क्रैंक शाफ्ट होती है, मतलब दो ही बार वॉल्व ओपन करना है तो उसके हाफ स्पीड से होना चाहिए, तो ये ऑप्शन वन करेक्ट है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, dissipation of the heat in the cooling tower, क्या होता है भाई? इवापोरेशन होता है, बहुत ही सिंपल। वहां पे क्या होता है, इवापोरेटिंग कूलिंग होती है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, टाइप ऑफ ब्रेक। ब्रेक कौन से टाइप के यूज किए जाते हैं भाई? इंटरनल एक्सपेंडिंग शू। जनरली बात कर रहे हैं, इन जनरल इंटरनल एक्सपेंडिंग मतलब आप ब्रेक दबाते हो और जो आपका शू होता है इंटरनली एक्सपेंड होता है और ब्रेक लगाता है, फ्रिक्शन ब्रेक बेसिकली। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इन सर्टेन मिनिमम नंबर क्यों चाहिए भाई? सर्टेन मिनिमम नंबर क्यों चाहिए? To avoid the interference and under cutting. अब ये इंटरफेरेंस क्या होता है? बेसिकली जो आपका डिडेंडम सर्कल होता है उसके बेस से बेसिकली आपका जो दूसरा तीर जो मैच कर रहा है वो टक्कर मारता है, तो उसे हम कहते हैं इंटरफेरेंस। अब इसको दो तरीके से हटाया जा सकता है। दो तरीके से कैसे, आप स्टब कर दो, जो टूथ है उसको स्टब कर दो दूसरे गियर का, या फिर जिस गियर का डिडेंडम सर्कल से टच हो रहा है उसको क्या कर दो, अंडर कटिंग कर दो। अंडर कटिंग करोगे तो वीक हो जाएगी वो डेफिनेटली, स्टब करोगे तो छोटा हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो बेसिकली हम ये किस लिए करते हैं, मिनिमम नंबर ऑफ टीथ क्यों प्रोवाइड करते हैं कि हम अवॉइड कर पाए इंटरफेरेंस एंड अंडर कटिंग को। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, the creep in the belt drive is due to, क्यों होगा भाई? क्योंकि अनइवन जो होता है टेंशन, नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, the creep in the belt drive due to, क्यों होता है? That is uneven tension in tight and slack side. दोनों साइड में टेंशन जब टाइट रहेगा तो टेंशन ज़्यादा होगा, जब स्लैग रहेगा तो टेंशन कम होगा, जिसकी वजह से क्रीप जनरेट होता है। कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड, ये मैंने कई बार कहा है कि बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन है, किसी न किसी पार्ट में अपीयर हो ही जाता है क्वेश्चन में। तो एमआईजी होता है जहाँ पे हम बेसिकली क्या करते हैं, कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड यूज करते हैं, और टीआईजी होता है जिसमें हम नॉन कंज्यूमेबल यूज करते हैं। तो कभी आपसे पूछता है कि नॉन कंज्यूमेबल किस में होता है, कभी आपसे पूछता है कंज्यूमेबल किस में होता है। Very simple. Next, which of the following process is not associated with diesel cycle. Diesel cycle में कौन कौन से प्रोसेस होते हैं भैया? दो आइसेंट्रोपिक, एक कांस्टेंट प्रेशर, एक कांस्टेंट वॉल्यूम। ठीक है, तो यहाँ पे आइसोथर्मल प्रोसेस का कोई रोल है नहीं। सिंपल क्वेश्चन है ये सारे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, in adiabatic saturation process of air. पहले आप ये जान लो कि एडियाबैटिक सैचुरेशन होता क्या है, फिर इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर लेना। क्या होता है भाई एडियाबैटिक सैचुरेशन प्रोसेस? बेसिकली हम करते क्या है, एक लॉन्ग ट्यूब ले लेते हैं, लॉन्ग कहे तो इनफाइनाइट ले लेते हैं। क्यों इनफाइनाइट लेंगे अभी आपको समझ में आ जाएगा। इस ट्यूब में हम वाटर ले लेते हैं, कुछ भी ले सकते हो आप, डक्ट ले लो, उसमें वाटर ले लो और इसको इंसुलेट कर दो। जब आपने इंसुलेट कर दिया, हीट ट्रांसफर नहीं होगा, एडियाबैटिक हो गया बिल्कुल। अब हमको एयर को सेचुरेट करना है। एयर को सेचुरेट करने का मतलब क्या है कि एयर आपकी ऐसी हो जाए कि फर्दर वो वाटर एब्जॉर्ब ना करे। दैट्स मीन कि इतना लंबा पाइप आप रखो कि एयर उसमें फ्लो करते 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 इतना वाटर एब्जॉर्ब कर ले कि अब उसके पास कैपेसिटी नहीं हो वाटर एब्जॉर्ब करने की, चाहे वो तालाब या समुंदर के ऊपर कहीं से गुजर जाए, वो इतना सेचुरेटेड है। इतना सेचुरेट करना मतलब कैसे पॉसिबल है, जब जिस लेंथ में फ्लो कर रही है, अगर आइडियली हम कहें तो वो लेंथ इनफाइनाइट होना चाहिए, तभी ये पॉसिबल है। अदरवाइज थोड़ी बहुत तो कैपेबिलिटी बची जाती है कि वो एयर को एब्जॉर्ब, एयर जो है हमारा वाटर एब्जॉर्ब कर लो अगर बहुत देर तक उस पर फ्लो करती रहे तो। तो इसे हम कहते हैं एडियाबैटिक सेचुरेशन। अब जो एडियाबैटिक सेचुरेशन प्रोसेस है, अगर हम इसको ड्रॉ करें साइकोमेट्रिक चार्ट में तो कुछ ऐसे ड्रॉ होता है। ये वाली लाइन जो इंथैल्पी लाइन से थोड़ा कम इंक्लाइंड होती है बगल में, बट इन शॉर्ट हम ये मान के चलते हैं कि एडियाबैटिक सेचुरेशन प्रोसेस में जो इंथैल्पी होती है that should remain constant. Enthalpy क्या रहेगी भाई, इसका कांस्टेंट रहेगी। और वेट बल्ब टेम्परेचर क्या रहेगा एडियाबैटिक सिचुएशन में, अगर स्टेडी स्टेट पहुंच गई तो, स्टेडी स्टेट पहुंच गई तो जो वेट बल्ब टेम्परेचर होगा भैया वो भी कांस्टेंट रहेगा, वेरी नहीं करेगा, क्योंकि वेट बल्ब टेम्परेचर क्या होता है, सिचुएशन के बाद जो एयर का टेम्परेचर होता है उसी को कहते हैं हम वेट बल्ब टेम्परेचर। और डेफिनेटली जो ह्यूमिडिटी रेशियो होता है वो तो कंटिन्यूअसली बढ़ता रहेगा। ठीक है, तो ऑप्शन आपका यहाँ पे ए करेक्ट है। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, the solar air temperature depend. पहले आप ये जान लो सोल एयर टेम्परेचर क्या है। सोल एयर टेम्परेचर बेसिकली हम फाइंड आउट करते हैं जब हमको कहीं पे कूलिंग लोड फाइंड आउट करना होता है। तो सोल एयर टेम्परेचर क्यों फाइंड आउट करते हैं? बेसिकली हम ये जानना चाहते हैं कि जिस जिस इंटीरियर का, जिस भी रूम का हम ये फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पे लोडिंग कैपेसिटी क्या होगी, कूलिंग कैपेसिटी क्या होगी, बेसिकली यहाँ पे कितना लोड होगा कूलिंग का। तो हमको ये भी देखना होता है कि इंटीरियर जो एक्सटीरियर जो है वहां से कितना इरेडिएशन आ रही है सोलर का, तो वहाँ पे बेसिकली हम सोल एयर टेम्परेचर का यूज करते हैं। अब इसका एक फॉर्मूला होता है T naught alpha I minus delta Q R divided by H naught. यहाँ पे अल्फा क्या होता है, इसके एब्जॉर्बिटी आई इरेडिएशन होता है, एच नॉट क्या होता है, कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट। तो ये सारी चीज़ों पे इन शॉर्ट डिपेंड करते हैं। तो यहाँ पे जो भी चीज़ें मेंशन हैं ये सारे पे one two three four, one two three and four, इन सब पे ये डिपेंड करते हैं। चूंकि हम एक्सटीरियर की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे इन इंडोर डिजाइन का कुछ खास रोल होता नहीं, क्योंकि हम यहाँ पे एक्सटीरियर की बात करें कि आउटर रेडिएशन से कितना हीट वो एब्जॉर्ब कर सकता है। तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा आपका one two three and four. Next जो आपका क्वेश्चन है, the gear box in automobile, कौन सी गियर बॉक्स यूज होती हैं? Compound gear box basically use करते हैं। कंपाउंड गियर बॉक्स होती क्या है भाई? नंबर ऑफ गियर फिक्स हो टुगेदर, उसे हम कहते हैं कंपाउंड गियर बॉक्स। चूंकि हमको जो वेरिएशन चाहिए होता है इसमें, तो इसलिए हम क्या यूज करते हैं, कंपाउंड गियर बॉक्स यूज करते हैं। नेक्स्ट जो है आपका फ्लाईव्हील। जनरली फ्लाईव्हील कहाँ पे लगाया जाता है भाई? जहाँ पे एनर्जी का फ्लक्चुएशन होता है। तो पंचिंग मशीन ऐसी होती है, पंचिंग मशीन जब पंच करेगी तभी उसको ज़्यादा एनर्जी चाहिए, बाकी टाइम पे उसको कम एनर्जी चाहिए, इसलिए यहाँ पे फ्लाईव्हील की रिक्वायरमेंट होती है। In slider crank chain consist of the following number of turning and sliding pair. Turning pair कितने होते हैं? तीन, एक तो कनेक्टिंग रॉड, एक फिक्स, एक क्रैंक और एक स्लाइडिंग पेयर होता है जो पिस्टन उसमें स्लाइड कर रहा होता है। तो थ्री इस टू वन मतलब थ्री एंड वन। नेक्स्ट जो है आपका सिगमेंटेड चीप, कब बनेगी सिगमेंटेड चीप? मतलब डिसकंटिन्यूअस चीप जो टूट जाती हो, तो कब बनेगी भाई? ब्रिटल मटेरियल बनेगी, बहुत ही सिंपल। नेक्स्ट जो है which of the following type of bearing do not need to cage. इसमें केज का क्या काम होता है? जो बॉल होता है ना, बेसिकली उसको पोजीशन करने का काम करता है केज। सपोज करिए अगर वो केज ना हो तो बॉल क्या होगा, इधर उधर भागेगा, आपस में भी टक्कर, मतलब आपस में उनको फ्रिक्शन हो सकता है, तो उनको बेसिकली पोजीशन करने का काम करता है। केज कोई भी लोड बियर नहीं करता है, तो इस चीज से आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो बेसिकली जो डीप ग्रूव बॉल बियरिंग होती हैं, इसको आप बिना केज का बना सकते हो, बनती नहीं है। इन जनरली जितने भी बियरिंग्स आती हैं सब में केज लगाई होता है, बट अगर आपको चाहिए तो रिकमेंडेशन के हिसाब से आप बना सकते हो। वहाँ पे ग्रूव, ग्रूव कर देते हैं हम, उसी ग्रूव में वो बॉल रहता है, तो आपको सेपरेट केज की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। और हम कोशिश करते हैं कि जब रिक्वायरमेंट हो तभी डिमांड पे बनती है। तो बेसिकली केज का काम क्या होता है? बॉल को रिटेन करना। नेक्स्ट जो आपका which of the following metal react violently, मतलब बहुत तेजी से रिएक्ट करता है भाई। तो जितने भी एल्कली वाले मेटल्स होते हैं ना, सारे ऐसे होते हैं, चाहे लिथियम ले लो, सोडियम, पोटासियम, ये सारे बहुत तेजी से मतलब ब्लास्ट करते हुए रिएक्ट करते हैं। तो यहाँ पे उस, उस ग्रुप का कौन सा है? सोडियम है।
नेक्स्ट जो का क्वेश्चन है, during sub cooling heat remove from the liquid refrigerant. कौन सी हीट होती है भाई? सेंसिबल हीटिंग होती है ना, टेम्परेचर कम होगा। देखो कहीं पे भी सेंसिबल हीटिंग होगी टेम्परेचर घटेगा या बढ़ेगा, सेंसिबल नहीं होगी, लेटेंट होगी तो टेम्परेचर क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। और जब सब कूलिंग होता है तो कंडेंसर से जो सेचुरेशन लिक्विड वाला पॉइंट होता है उससे पीछे चला जाता है वो लेफ्ट साइड, इसलिए डायग्राम ड्रॉ करना है तो ज़्यादा अच्छा होता है, बट उम्मीद करता हूँ ये सारी सिंपल चीज़ें हैं, आप समझ रहे होगे। तो यहाँ पे ऑप्शन होगा आपका बी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, the enthalpy of vaporisation is minimum. Vaporisation is minimum या फिर आप कह सकते हो जीरो ही हो जाता है जब क्रिटिकल टेम्परेचर की हम बात करते हैं। ये मान लो एक्सिस है और ये वाली लाइन आपने देखे होंगे ना, तो ये जो पॉइंट होता है इसे हम कहते हैं क्रिटिकल टेम्परेचर। तो देखो जैसे जैसे हम ऊपर बढ़ते जाते हैं जो इंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन है वो कम होता जाता है, और जैसे ये एकदम पॉइंट पे पहुंचता है यहाँ पे, जहाँ पे कर्व ऐसे मुड़ी रहती है, जहाँ पे हम कह सकते हैं लिक्विड फेज वाली कर्व और सेचुरेशन वेपर वाली जहाँ पे मिलते हैं उस टोपी पे, पिक पॉइंट पे, एवरेस्ट की चोटी पे, वहां पे क्या होता है, इंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन जीरो हो जाता है। What happen when thickness of insulation of the pipe exceed the critical value? Critical value को जब एक्सीड कर देगा तो हीट ट्रांसफर रेट जो होगा वो डिक्रीज होने लगेगा ना। Up to critical radius heat transfer rate बढ़ता है। क्यों बढ़ता है भाई? क्योंकि एक्सपोज्ड एरिया जो होती है बढ़ता है, तो कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर रेट बढ़ता है। सिंपल चीजें हैं ये सारी चीज, बेसिक फंडामेंटल हैं, उम्मीद करता हूं आपको पता होगा। The tendency of knocking in CI engine is reduced by, tendency of knocking, knocking बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी न किसी फॉर्मेट में पहुंची जाता है। तो पहला जो है सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर लो होना चाहिए, किस केस में भाई? इन सीआई इंजन। हाई होना चाहिए किस केस में भाई? इन एसआई इंजन। दूसरा है decreasing the jacket water temperature, अगर टेम्परेचर डिक्रीज कर दोगे भाई तो इग्निशन लैग क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, क्योंकि जो ऑटो इग्निशन टेम्परेचर है वो एक टेम्परेचर के बाद ही वो कंबशन स्टार्ट होगा, और कंबशन में जैसे ही डिले होगा फ्यूल कलेक्शन बढ़ेगा और टेंडेंसी बढ़ जाएगी नॉकिंग का। Injection of fuel just before TDS, ठीक है जस्ट बिफोर करो आप, जैसे ही आपका कंप्रेशन स्ट्रोक खत्म हो तैसे वैसे ही बर्निंग स्टार्ट हो, ताकि इग्निशन लैग को जितना कम हो सके उतना कम रखें, उतना शॉर्ट रखें, क्योंकि जो टेंडेंसी होती है सीआई इंजन में नॉकिंग का due to the ignition lag ही होती है। फ्यूल कलेक्ट हो जाता है, मतलब डीजल कलेक्ट हो जाता है, सडन बर्निंग होती है और ज़्यादा अमाउंट ऑफ टेम्परेचर और प्रेशर बढ़ जाता है बहुत तेजी से, और जो कि डिटोनेशन का काम करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, द फंक्शन ऑफ बियरिंग, क्या करता है बियरिंग, क्या करती है भाई? सब काम करती है ना, सपोर्ट करती है शाफ्ट को, फ्रिक्शन घटाती है, वियर कंट्रोल करती है, तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा आपका डी। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, which of the following metal is extensively use in the printing industry. Printing industry में कौन यूज होता है भाई? देखो लेड भी यूज होता है, टीन भी यूज होता है, बट यहाँ पे पूछा जा रहा है आपसे ज्यादा कौन सा यूज होता है, और बेसिकली ये यूज क्यों होते हैं भाई? टाइप सेटिंग के लिए, नहीं तो ज्यादा यूज होता है लेड आपका 50 से 80 परसेंट यूज होता है, टीन डिपेंड करता है कि टू टू ट्वेंटी परसेंट के आसपास टीन भी यूज होता है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, in die casting process. Die casting process भैया कहाँ पे यूज करते हैं? पहले आप ये जान लो कि डाई कास्टिंग प्रोसेस, अब यहाँ पे एडवांटेज अगर डिसएडवांटेज आपको पता है तो ये क्वेश्चन इजीली कर सकते हो। डाई कास्टिंग का एडवांटेज क्या है? आपने एक बार डाई बना लिया तो उसी डाई से बार बार प्रोडक्शन कर सकते हो, आपको कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है, बट सिमिलर प्रोडक्ट का प्रोडक्शन कर सकते हो, तो इसका जो प्रोडक्शन रेट होता है ज़्यादा होता है भाई। चूंकि आपने डाई बनाया है, एक बार डाई बन गई तो उसमें डायमेंशन जो एक्यूरेसी है ना उसमें, मतलब उसकी डायमेंशन में कोई चेंजेज होने वाले नहीं है, इसलिए उसकी डायमेंशनल एक्यूरेसी भी बहुत अच्छी होती है, सरफेस फिनिशिंग भी अच्छी होती है डाई वाले में एज कंपेरिजन टू सैंड वाला। ज़्यादा प्रोडक्शन आपको करना है तो आप ये कह सकते हो कि इकोनॉमिकल भी होता है, बट कम प्रोडक्शन करना है तो कॉस्टली होगा, क्योंकि छोटे प्रोडक्शन के लिए आप डाई बनाओगे या डाई खरीदोगे यार तो महंगा तो पड़ेगा ही। स्मॉल साइज के प्रोडक्ट बनते हैं, ज़्यादा बड़े साइज के प्रोडक्ट आप डाई कास्टिंग से नहीं कर सकते, ये तो इसका एडवांटेज होगा। तो यहीं से पता चल गया आपको कि very high production rate is possible in die casting, ये ऑप्शन आपको पता चल गया। अब इसका डिसएडवांटेज भी जान लो आप, क्योंकि किसी और फॉर्मेट पे क्वेश्चन पूछा तो कैसे आंसर करोगे आप। तो पहला तो यही होता है, पहला जो यहाँ पे ऑप्शन दिया है कि any metal can be cast, ये पॉसिबल नहीं है। सपोज कर लीजिए कि मैं आपको ऐसा मेटल दे देता हूँ जिसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ही ज़्यादा है, अब उसके लिए आप डाई कौन से मटेरियल का बनाओगे, पता चलेगा कि मोल्टन मेटल का जो टेम्परेचर है आपने जैसे ही डाला पता चले डाई ही खत्म, डाई ही इवापोरेट हो गई, तो क्या होगा भाई, बहुत ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट का टेम्परेचर मेटल है तो उसको आप डाई कास्टिंग से यूज़ नहीं करते हो। दूसरा है भाई बहुत बड़ा पार्ट है तो उसको डाई कास्टिंग नहीं करते, उतना बड़ा डाई कौन बनाएगा यार। फिर है डाई की कास्ट भी ज़्यादा होती है, अगर कम प्रोडक्ट कम प्रोडक्ट आपको बनाना है तो डाई की कास्ट ज़्यादा होगी, नहीं यूज़ करते हैं। बेसिकली यहाँ पे जो अप्रोप्रिएट ऑप्शन है वो है वेरी हाई प्रोडक्शन रेट। अगर छोटे प्रोडक्ट बनाने हैं आपको, जल्दी जल्दी बनाने हैं तो आप डाई कास्टिंग फॉलो कर सकते हो। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, the Prandtl number will be lowest from. Prandtl number होता क्या भाई, न्यू बाई के अल्फा होता है या म्यू सीपी बाई के होता है। तो जिसका सीपी की वैल्यू, जिसके सीपी की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। यहाँ पे आपसे पूछा क्या, लोवेस्ट, तो जिसकी सीपी की वैल्यू कम होगी और के की वैल्यू ज़्यादा होगी उसके केस में लोवेस्ट होगा। तो लिक्विड मेटल ही है, लिक्विड मेटल का जो रेंज होता है वो पॉइंट वन से लेके थ्री पॉइंट टू तक होता है। आ, किसकी बात करें हम, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी की, और के की वैल्यू इसकी काफ़ी ज़्यादा होती है, तो इसलिए यहाँ पे प्रांटल नंबर जो गिवन है उसमें सबसे कम किसका हो जाएगा, लिक्विड मेटल का। नेक्स्ट जो है आपका, which is the most accurate for following chuck, इसमें से कौन सा मोस्ट एक्यूरेट है। ये वर्ड जो है ये है बेसिकली कलेक्ट चक, ठीक है। तो कलेक्ट चक बेसिकली कहाँ पे यूज करते हैं, जहाँ पे हाई प्रिसीजन वर्क होता है, क्योंकि ये ज़्यादा एक्यूरेट होता है तो हाई प्रिसीजन वर्क में इसका हम यूज करते हैं। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, in a grey body emissivity is less than one and in a grey body property of the surface is independent of the wavelength. ये भी आपको ध्यान रखना है, उसे हम ग्रे बॉडी कहते हैं और इसकी एमिसिविटी क्या होती है, वन से कम होती है। किसी भी वेवलेंथ पे इसकी एमिसिविटी में कोई चेंज नहीं होने वाला है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, चैपलेट क्यों यूज करते हैं भाई, टू सपोर्ट द कोर. बीच में कोर होता है, कोर के दोनों साइड पे चैपलेट लगा देते हैं, ये उसके सपोर्ट के लिए यूज करता है। कभी कभी आपने एक वर्ड सुना होगा चिल, बेसिकली वो क्यों यूज करते हैं हम, वो यूज करते हैं डायरेक्शनल सॉलिडिफिकेशन के लिए, मतलब कूलिंग रेट बढ़ाने के लिए। दोनों बहुत ही फेमस हैं, बहुत बार पूछा जाता है, इसलिए दोनों बता दिया आपको। In universal coupling, universal coupling is use to connect which two shaft, किसको कनेक्ट करते हैं भाई, जहां पे इंक्लाइनेशन हो। और इसका एक ही नाम नहीं है, इसके बहुत सारे नाम हैं, जैसे यूनिवर्सल ज्वाइंट आप कहते हो, यू ज्वाइंट कहते हो आप, हुक ज्वाइंट कहते हो, कार्डन ज्वाइंट कहते हो, ये सारे उसके नाम हैं। तो आप ये नाम भी याद रख लेना, बहुत बार नाम अलग अलग भी पूछ लेता है। कहाँ पे यूज करते हैं, जहाँ पे इंक्लाइनेशन होता है, जैसे प्रोपेलर शाफ्ट नीचे लगी होती है ना ऑटोमोबाइल में, तो वहां पे हम यूज करते हैं बेसिकली इसका। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, स्क्रू डिसलोकेशन। स्क्रू डिसलोकेशन किस टाइप का डिफेक्ट है, लाइन लाइनर डिफेक्ट है ये, लाइनर क्रिस्टल डिफेक्ट। अब यहाँ पे एक वर्ड यूज हो रहा है बर्गर वेक्टर, ये होता क्या है, जो डिसलोकेशन की डिस्टेंस है उसका जो डायरेक्शन है किस डायरेक्शन में होगा, ये कौन बताता है, बर्गर वेक्टर बताते हैं। अब जो ये स्क्रू डिसलोकेशन होता है, इसकी जो लाई, ये लाइज करता है parallel to the Burger vector, और इसका जो मोशन होता है किस डायरेक्शन में ये जाएगा वो परपेंडिकुलर होता है बर्गर वेक्टर के, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा आपका वन एंड थ्री, तो यहाँ पे B option is correct. Next जो आपका क्वेश्चन है, रेफ्रिजरेंट शुड हैव, रेफ्रिजरेंट के पास क्या क्या ज्यादा होना चाहिए, यहाँ पे हाई पूछा गया है ना, तो definitely latent heat of the vaporisation ज्यादा होना चाहिए, सीओपी क्या हो जाएगा उससे बढ़ जाएगा। क्या क्या कम होना चाहिए, बॉइलिंग पॉइंट कम होना चाहिए, स्पेसिफिक हीट कम होना चाहिए, फ्रीजिंग पॉइंट कम होना चाहिए, डेफिनेटली क्रिटिकल टेम्परेचर प्रेशर उसका क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए, थर्मल कंडक्टिविटी ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और स्पेसिफिक वॉल्यूम भी कम होना चाहिए ताकि जो कंप्रेसर है आपको छोटा लगाना पड़े, नहीं तो बड़ा लगाना पड़ेगा ना, वर्क ज़्यादा इनपुट देना पड़ेगा। Which of the following irons has maximum tensile strength, तो व्हाइट कास्ट आयरन है, मैक्सिमम टेंसाइल स्ट्रेंथ होता है और कंप्रेसिव स्ट्रेंथ इनका कम होता है। अगर कंप्रेस करोगे तो ये जल्दी टूट जाएंगे, मगर इनको खींचोगे तो ये ज़्यादा एनर्जी को एब्जॉर्ब करेंगे, मतलब इनका टेंसाइल स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छी होती है।
नेक्स्ट है आपका द कैम साइज डिपेंड किस पे डिपेंड करते हैं भाई, बेस सर्कल। बेस सर्कल जो बीच में होता है मतलब गोला वाला, इसके बाद जो प्रोफाइल अंडेकार बन जाता है उसके ऊपर पिच सर्कल होता है, तो इसकी जो साइज होगा कितना बड़ा बनेगा कैम, वो किस पे डिपेंड करता है, उसके बेस सर्कल पे डिपेंड करता है। ये तो सरफेस टेंशन से यूनिट पूछा गया है, बहुत ही सिंपल है। सरफेस टेंशन होता क्या है, फोर्स पर यूनिट लेंथ, तो ये हो जाएगी आपकी यूनिट। जो स्लिप होता है, slip in case of reciprocating pump, slip क्या हो जाएगी भाई, स्लिप बेसिकली होती है थियोरेटिकल माइनस एक्चुअल डिस्चार्ज, मतलब theoretical discharge minus actual discharge, तो इसे हम कहते हैं स्लिप। ये पॉजिटिव भी होती है, निगेटिव भी होती है। आप सोचोगे निगेटिव कब होगे भाई, तो जब सक्शन पाइप ज़्यादा बड़ी हो, ठीक है, और डिलीवरी पाइप शॉर्ट हो, पंप तेजी से रोटेट कर रहा हो, तो उस केस में ये निगेटिव भी हो जाते हैं। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, blade of the gas turbine. Blade basically बनते हैं भैया निकल, सुपर निकल अलॉय होते हैं, कोबाल्ट भी होता है उसमें और आ, रेडियम भी होता है, तो इसके बेसिकली बनाए जाते हैं। ये तो आपको याद ही रखना पड़ेगा। थोड़ा सा प्रॉपर्टी पे देख सकते हो कि आपकी जो ब्लेड होती है उसकी प्रॉपर्टी कैसा चाहिए, उस हिसाब से आप उसको याद कर सकते हो। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, Navier Stokes equation are useful for the analysis of viscous flow. ये बेसिकली करते क्या भाई, conservation of momentum and mass पे वर्क करते हैं, बेसिकली जहां पे इनकम्प्रेसिबल फ्लो होता है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन हो जाएगा C. In the boundary layer the flow is, ये काफी फंडामेंटल क्वेश्चन है according to me. Boundary layer मतलब विस्कस फ्लो होता है क्योंकि नीचे जिस पे वो फ्लो कर रहा होगा वहां पे फ्रिक्शन होगा, वहां पे वेलोसिटी जीरो होगी, फिर ऊपर जैसे जैसे ऊपर बढ़ते जाते हो आप वेलोसिटी क्या होती है धीरे धीरे बढ़ती जाती है, फिर फिर स्टीम आती है, तो इस तरीके से वो पूरा क्या होता है, पूरा जोन ही विस्कस होता है बाउंड्री लेयर में, नहीं, क्योंकि जो लेयर्स होते हैं एक दूसरे के ऊपर फोर्स लगाते हैं, अपोज कर रहे होते हैं एक दूसरे के मोशन को तेजी से। अब यहाँ पे आप सोचोगे कि रोटेशनल कैसे होता है, तो इरोटेशनल होना चाहिए, एक दूसरे में मिक्सिंग नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये रोटेशनल इसलिए होता है कि जो वेलोसिटी ग्रेडियंट है आप देख लो यार, वेलोसिटी ग्रेडियंट नीचे साइड कम होगा ऊपर साइड ज़्यादा होता है, ऑटोमेटिकली आपको फील हो रहा है कि वो एक दूसरे को क्या करना चाह रहे हैं, किसी पॉइंट पे रोटेट करना चाह रहे हैं। नेक्स्ट है जो आपका मोस्ट कॉमनली यूज लुब्रिकेंट, कौन सा यूज होता है भाई, मिनरल ऑयल। ये बेसिकली इसलिए यूज किया जाता है क्योंकि इसके पास अच्छी क्वालिटी होती है फ्रिक्शन को रिमूव करने की, बियर हटाने की अच्छी क्वालिटी होती है, और ये सीलिंग भी काफ़ी अच्छा करता है, इसलिए हम इसका यूज करते हैं। गेट इज प्रोवाइडेड, गेट कहाँ पे लगा होता है अगर सिक्वेंसली आप बात करो तो पहले पोरिंग बेसिंग सबसे ऊपर, फिर डाउन स्प्रू आ जाएगा, फिर आपका स्प्रू का बेस आ जाएगा, नीचे आपका रनर आ जाएगा, फिर रनर का एक्सटेंशन आ जाएगा, फिर वहां पे लगा होता है गेट। गेट बेसिकली करता है क्या है कि भैया कंट्रोल करता है कि आराम से उसमें फीडिंग हो, तो feeding of the casting at constant rate. Next जो आपका क्वेश्चन है, intercooling in the multi stage compression is done, क्यों किया जाता है, इसका रीजन आप समझने की कोशिश करो। पहले तो आप कंप्रेशन करते हो तो प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर के साथ साथ टेम्परेचर भी बढ़ेगा, वेरी सिंपल। आपको करना क्या है, प्रेशर बढ़ाना है, टेम्परेचर नहीं बढ़ाना है।
टेम्परेचर क्यों नहीं बढ़ाना है? टेम्परेचर बढ़ाने से कई सारे नुकसान होते हैं। पहला नुकसान अगर सिंपली हम कहें तो मटेरियल जिसमें जो कंप्रेसर होगा उसके वॉल का टेम्परेचर बढ़ेगा, अगर टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो आपको कंप्रेसर ऐसे मटेरियल का बनाना पड़ेगा जो ज़्यादा टेम्परेचर वियर कर पाए, पहली चीज़। दूसरी, टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो जो डेंसिटी होगी कम होगी, डेंसिटी ज़्यादा कम होगी वॉल्यूम ज़्यादा होगा, वॉल्यूम ज़्यादा होगा तो कंप्रेशन वर्क बढ़ेगा, तो यहाँ पे आपका कंजप्शन, पावर कंजप्शन बढ़ जाएगा, बिजली की बिल बढ़ जाएगी, ये भी नुकसान होता है। तो इन सारी चीज़ों को मिनिमाइज करने के लिए हम क्या करते हैं, इंटर कूलिंग कर देते हैं कि टेम्परेचर भी घट जाए, डेंसिटी भी बढ़ जाए और कंप्रेशन जो वर्क है वो भी मिनिमाइज हो जाए। तो ऑप्शन क्या रहेगा यहाँ पे आपका, सी रहेगा। शोल्डर बेसिकली किसका बना होता है, टीन और लेड का बना होता है। कैविटेशन, कैविटेशन बेसिकली होता क्या है पहले आप ये जान लो। जो वेपर फॉर्मेशन हो जाता है और जो वेपर फॉर्मेशन होता है वो जब हाई जोन में आके कोलैप्स करता है उसके वजह से वहां पे कैविटेशन हो जाता है। मतलब जो इंजन होता है वो प्रे, जो प्रेशर हेड होता है वो कोलैप्स कर जाता है, इंजन पानी अप नहीं कर पाता है। तो क्या करोगे भैया, जो सक्शन हेड है उसको रिड्यूस कर दो। सेक्शन हेड रिड्यूस करने के कई सारे तरीके हैं। एक तो जो आपका सेक्शन है जितना ऊपर आप ले जाना चाहते हो मत ले जाओ। दूसरा जो सेक्शन का लॉसेस हो रहे हैं जो बेसिकली सेक्शन हेड में आप ऐड करते हो, चाहे वो फ्रिक्शन का हो, चाहे बेंडिंग लॉस हो, चाहे आपने कुछ कपलिंग लगाए हो जिसके वजह से वो चाहे एक्सपेंशन का हो, कॉन्ट्रेक्शन का हो, वो लॉसेस को आप मिनिमाइज कर दो तो कैविटेशन को रिड्यूस कर सकते हो आप। तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा आपका बी। नेक्स्ट है अगेन यूनिट आपसे पूछा गया है तो यूनिट कन्वर्जन आप कर लेना। This is the unit conversion. होता क्या है यूनिट, वैसे जनरली एसआई यूनिट बात करें तो watt per metre square kelvin. Next जो है theoretically four stroke engine. Four stroke engine भाई चार स्ट्रोक में एक पावर स्ट्रोक होता है, टू स्ट्रोक में टू स्ट्रोक में एक पावर स्ट्रोक होता है, ठीक है, तो इसलिए ये इसका हाफ होता है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है the pressure in evaporate evaporator and condenser coil में अगर सेम हो जाए, इसका मतलब क्या है, जो एक्सपेंशन वाल्व है वो आपका काम नहीं कर रहा है। मतलब अगर वहां पे कंडेंसर में सेम प्रेशर पे वो लिक्विड में है तो इवापोरेटर में भी लिक्विड में रहेगा, तो हीट एब्जॉर्ब ही नहीं करेगा, मतलब वर्क नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा आपका ए। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है which of the following pair of refrigerant both non toxic and non flammable, तो सी टू होता है नॉन टॉक्सिक नॉन फ्लेमेबल, और F A F one two होता है मतलब फ्यूरॉन वन टू, मतलब आर वन टू भी इसे हम कहते हैं, हालांकि अब यूज करते नहीं हैं। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है हॉर्निंग ऑपरेशन इज, ये किस टाइप का ऑपरेशन होता है भाई, ऑपरेसिव मशीनिंग प्रोसेस होता है। क्यों करते हैं, सरफेस फिनिश के लिए करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा आपका बी। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है Francis turbine is best suitable for. हालांकि हम ये कहते हैं कि जो फ्रांसिस टर्बाइन होती है मीडियम हेड एप्लीकेशन के लिए होती है। यहाँ पे मेंशन किया गया है 24 टू 80, तो यहाँ पे हम 24 टू 80 ले लेते हैं, बट इससे कम हेड में भी ये वर्क करती हैं, ऐसा नहीं कि इतने ही हेड में करती हैं।
ज़्यादा हेड की बात करें तो वो पेल्टन व्हील होती है जो इम्पल्स के कैटेगरी में आती है, फ्रांसिस किसमें कैटेगरी में आती है, रिएक्शन टर्बाइन कैटेगरी में आती है। ये आई थिंक 30 से लेके 400, मतलब इसमें वेरिएशन काफ़ी ज़्यादा होता है फ्रांसिस में, यहाँ तक वर्क करती है। कपलान को हम लो हेड कहते हैं, कपलान भी रिएक्शन की कैटेगरी में आती है और वो लो हेड में वर्क करती है। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है ग्रैंड चार्ट रिप्रेजेंट। जो ग्रैंड चार्ट होता है बेसिकली जो टास्क होती है, जो आपको काम करना है और जो टाइम होता है, इन दोनों का एनालिसिस होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम बेसिकली, और रिसोर्स मैनेजमेंट भी होता है इसमें, तो यहाँ पे बेसिकली मोस्ट अप्रोप्रिएट जो मुझे लग रहा है यहाँ पे comparison between the actual progress and plan progress, आपने क्या प्लान किया था और कितना आप कर पाए, तो यहाँ पे ऑप्शन होगा आपका बी। जो फिजिबल प्लग होता है भाई, ये क्यों यूज किया जाता है, ये बेसिकली देखता रहता है कि जो बॉयलर है उसमें जो वाटर का लेवल है वो कितना है। अगर मान लीजिए बॉयलर में वाटर का लेवल कम हो गया और आप फायर कंटिन्यूसली जा रही है, वाटर है नहीं, इवापोरेशन किसका होगा, ठीक है, तो उस केस में जो फिजिबल प्लग होता है वो क्या करता है, फायर को बंद कर देता है। तो यहाँ पे ऑप्शन होगा आपका सी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, what is the number of jaw, मतलब सेल्फ अलाइनमेंट कितना होता है, 3 होता है, इसलिए उसे सेल्फ अलाइनमेंट भी कहते हैं हम। नेक्स्ट जो है आपका for same maximum pressure, maximum pressure की बात कह दिए तो सबसे ज्यादा एफिशिएंट की बात करें तो वहां पे डीजल होगी, सबसे कम की बात करें तो वहां पे ऑटो होगा, ठीक है। ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, किसी न किसी फॉर्मेट में सारे एग्जाम में ये अपीयर हो ही जाता है। फंक्शन ऑफ कार्बोरेटर क्या करते हैं भाई, एयर पेट्रोल के मिक्सचर को सप्लाई करते हैं। Which is the azeotrope, azeotrope का मतलब ये होता है कि कोई भी मिक्सचर जिसका बॉइलिंग पॉइंट सेम हो, ठीक है। तो mixture refrigerant without the phase separation, क्यों फेज सेपरेशन नहीं हो सकता, क्यों, क्योंकि वो सेम पॉइंट पे इवापोरेट होंगे, सेम पॉइंट पे वो कंडेंस होंगे, तो इसे हम कहते हैं एजियोट्रॉप बेसिकली। अब ऐसा भी तो हो सकता है कि कोई ऐसा भी हो जो मतलब दोनों का अलग अलग बॉइलिंग पॉइंट हो, तो उसे हम कहते हैं जियोट्रॉपिक, जिसमें बॉइलिंग पॉइंट दोनों के डिफरेंट होते हैं। एंड नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है आपका कि what is the state of refrigerant before and after the expansion valve is. Before मतलब सेचुरेशन लिक्विड होगा, बहुत ही सिंपल। अगर हम आइडियली बात करें तो कैसा होगा, सेचुरेशन लिक्विड होगा, और आफ्टर एक्सपेंशन चूंकि इरिवर्सिबल प्रोसेस होता है तो थोड़ा बहुत वो क्या करता है, इवेपोरेट कर जाता है, तो मिडिल में आ जाता है। आपके जो लिक्विड सेचुरेशन लाइन है, वेपर सेचुरेशन लाइन है, तो अभी तो आपने देखा होगा कि ये ऐसे आता है ना, और ये आपके लिक्विड सेचुरेशन लाइन है, तो इन दोनों के बीच में आता है, तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा आपका ए। तो this is the end of this video, thank you so much for watching this. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, good luck.